Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Egg Masala बनाने का बिल्कुल नया तरीका। और इस तरीके से अगर आप Egg Masala बनाते हैं तो आपका जो Egg Masala वो एकदम टेस्टी और चटपटा बनेगा। और इसे अगर आप एक बार बना के खा लेंगे ना तो आप इसी तरीके से बार बार Egg Masala को बना के खाना पसंद करेंगे। तो आप इस तरीके से एक बार Egg Masala जरूर बना के देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Egg Masala बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सिक्स बॉयल किए हुए एग लिए हैं। एग अपने ज़रूरत के हिसाब से ले। अब हम एक बड़े बाउल में बॉयल एग को ऐड करेंगे। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का कटा हुआ आलू ऐड करेंगे और ये कच्चा आलू है जिसे मैंने छोटे पीसेस में कट किया है। और जब भी इस रेसिपी को बनाएंगे तो इसमें कच्चा आलू का यूज करें। अब इसमें हम दो चम्मच क्रश किया हुआ अदरक, लहसुन और मिर्च ऐड करेंगे, दो साबुत लहसुन, एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर, तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अब इसमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तीन सूखी लाल मिर्च, एक टुकड़ा जावित्री, तीन लौंग, आठ से दस साबुत काली मिर्च, तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी और दो तेजपत्ता ऐड करेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसमें हम गरम किया हुआ मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे जिसे मैंने ठंडा कर लिया था और यहाँ पे मैंने चार से पाँच चम्मच ऑयल यूज किया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसे बनाने के लिए एक पॉट लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा वही गरम किया हुआ मस्टर्ड ऑयल को ऐड करेंगे जिसे मैंने ठंडा कर लिया था और इसे हम पॉट के चारों तरफ इस तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि एग इसमें चिपकेगा नहीं। अब हमने जो एग और आलू को मैरिनेट करके रखा है उसे इसमें ऐड करेंगे। अब हम बाउल में तीन से चार चम्मच पानी ऐड करके इसे इसमें ऐड कर लेंगे और यहाँ पे ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम Egg Masala बनाने वाले हैं। अगर आप egg Curry बनाएं तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें जिससे कि आपका ग्रेवी थोड़ा सा पतला बन जाएगा। और देखिए मैंने पॉट के चारों तरफ इस तरीके से गुथा हुआ आटा को इसके चारों तरफ लगा दिया है। अब इसमें हम एक ढक्कन लेंगे और इस आटे के बीच में इस ढक्कन को अच्छे से सील कर देंगे और ये जो ढक्कन के पास छोटा सा होल होता है उसे भी हम अच्छे से कवर कर देंगे जिससे कि इसका जो वेपर है वो बाहर नहीं निकलेगा। अब हम गैस ऑन करेंगे।
और इसे हम लो फ्लेम में चालीस मिनट तक पकने देंगे और इसे हम बीच-बीच में एक एक बार अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। देखिए इसे पकते हुए सात से आठ मिनट हुआ है, तो इसे अब हम एक बार इस तरीके से मिक्स कर लेंगे जिससे कि नीचे से कोई भी चीज़ चिपकेगा नहीं। और इसे हम फिर से बीच में दस दस मिनट के गैप के अंदर में एक एक बार इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे। तो देखिए इसे टोटल पकते हुए चालीस मिनट हो चुका है। अब इसे हम एक बार लास्ट मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से और उसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। देखिए हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब हम इसके चारों तरफ कट लगा के इस तरीके से ढक्कन को हटा लेंगे और इससे इतना अच्छा खुशबू आ रहा है ना जिसे मैं आपको बता नहीं सकती। अब इसे हम एक बार अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। तो देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी Egg Masala बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं आपको आलू को भी कट करके दिखाती हूँ। देखिए आलू भी कितने अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम लास्ट में कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे आप गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने गर्मा-गर्म Egg Masala को सर्व कर लिया है और आपने देखा कि इसे हमने बिल्कुल अलग और नए तरीके से बनाया है और इसे बनाना भी बहुत आसान है और ये कितना टेस्टी बनता है ना कि इसे मैं आपको बता नहीं सकती, क्योंकि ये एकदम धीमी-धीमी आंच में बनने वाला रेसिपी है जिससे कि इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे आप गर्मा-गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से एक बार Egg Masala जरूर बना के देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आप इस तरीके से एक बार Egg Masala बना के खा लेते हैं तो यकीन मानिए आप इसी तरीके से बार-बार Egg Masala को बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.